Good morning friend, today 17 January we will discuss an editorial from the Hindu. और आज का एडिटोरियल है हिस्टोरिक हियरिंग। हिस्टोरिक का मतलब होता है जो पास्ट में कोई चीज़ लिखी गई हो या पास्ट से संबंधित हो, ठीक है। यानी कि हिस्टोरिक का मतलब पास्ट की हो गई, यानी पास्ट की जो हियरिंग हुई, हियरिंग का मतलब सुनवाई होता है, आपको पता ही है जब कोर्ट में, अ, प्रोसीडिंग चलती है तो उसे बोलते हैं सुनवाई, ठीक है, या हियरिंग। अच्छा, ये किससे रिलेटेड है अभी आपको पता चल जाएगा, पहले आप ये देखिए। अ प्रोविजनल ऑर्डर, एक प्रोविजनल मतलब कंडीशन को देखते हुए, ठीक है, नॉट फुली वर्कड। प्रोविजनल का मतलब होता है नॉट फुली वर्कड, केवल कंडीशन को देखते हुए क्या देना, डिसीजन देना, ठीक है। बाई आईसीजे यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के द्वारा ऑन इजराइल, यानी इजराइल पर एक प्रोविजनल ऑर्डर आया आईसीजे के द्वारा। बिल कास्ट आ शैडो, और ये क्या करेगा, प्रभाव डालेगा, क्या करेगा, प्रभाव डालेगा। लेजिटिमेसी का मतलब होता है असलियत पर या सच्चाई जिसको हम बोलेंगे, ऑफ इट्स वॉर, क्योंकि इजराइल ने अभी क्या किया था आपको पता ही है, गाजा पर हमला किया, फिलिस्तीन पर हमला किया ना, तो क्यों किया, कारण क्या था, ये जो ऑर्डर है प्रोविजनल वो इस पर प्रभाव डालेगा और ह-, असलियत और हकीकत बताएगा, ठीक है। तो ये जो सुनवाई हुई थी आईसीजे में, यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, ये कैसी सुनवाई रही, ऐतिहासिक सुनवाई रही, ठीक है। ये पूरे एडिटोरियल को मैं एक्सप्लेन करूंगा और जितने भी हाईलाइटेड वर्ड हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। साथ ही साथ आपको मिलने वाले हैं सीजीएल के कुछ क्वेश्चंस जो कि आपकी तैयारी को बताएंगे कि कितनी है, ठीक है, एज ए क्विज के फॉर्म में। क्लियर, लेट्स स्टार्ट, देख लेते हैं अभी क्या क्या है आज। हिस्टोरिक का मतलब ऐतिहासिक होता है, इतिहास में लिखा हुआ, इंपॉर्टेंट इन हिस्ट्री या बिलोंग टू पास्ट, सिंपल सी बात है, बिलोंग टू पास्ट, ठीक है। अगर इसकी पीडीएफ चाहिए आपको, ठीक है, तो कहाँ मिलेगी, टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ जाइए, वहाँ से पीडीएफ लीजिए और पढ़ने की कोशिश कीजिए, ठीक है। English is a tool, English एक टूल ही तो है, यू कैन यूज, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। यू विल अम्यूज, आप एंटरटेन होंगे, मस्ती करेंगे, ठीक है, विद क्रिएटिविटी और क्यूरियोसिटी के साथ, ठीक है। इतना कर लीजिए, आपकी इंग्लिश तो वैसे ही बेहतर हो जाएगी। क्लियर है। नेक्स्ट वर्ड है आपका कास्ट शैडो ऑन, यानी कि to spoil a good situation with something unpleasant, यानी कि अच्छी सिचुएशन को किसी बुरी चीज़ से क्या कर देना, बेकार कर देना या प्रभावित कर देना। इलीट का मतलब होता है कुलीन या सर्वोत्कृष्ट या सेलेक्टेड एज द बेस्ट, यानी कि जिसको हम बेस्ट के रूप में सेलेक्ट किया हो। क्लियर है। और हाँ, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप लाइक कर दें और शेयर कर दें। इतना कर देंगे तो मेरे को थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा और मैं डेली के बेसिस पे आपको वीडियो प्रोवाइड करा पाऊँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे भी तो मोटिवेशन की ज़रूरत होती है आप लोगों की तरह। एडोक का मतलब होता है तथर्क, अब तथर्क का मतलब क्या होता है, जैसे कि आपने टीचर के बारे में सुन रखा होगा कि तथर्क टीचर थे ये, उसका मीनिंग क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। सुनिए, मेड और हैपनिंग या कोई चीज़ हो only for a particular purpose, particular purpose की वजह से कोई चीज़ होती है, ठीक है, और नीड या ज़रूरत होती है, not plan before it's happen, ये जब होता है प्लान नहीं किया जाता। मान लीजिए अभी कॉलेज में किसी टीचर की ज़रूरत हो तो उसे हम परमानेंट बेसिस पे तो नहीं दे सकते, क्योंकि हम केवल उसे एडोक बेसिस पे ले सकते हैं, तथर्क जिसको मैं कह सकते हैं। मतलब अभी हमने पर्टिकुलर काम चलाना है, उसके बाद नोटिफिकेशन जो आएगा उसमें एग्जामिनेशन लिया जाएगा, तब टीचर को हायर किया जाएगा, ठीक है। वो एक परमानेंट प्रोसेस होता है और ऐसे ही सेलेक्ट कर लेना वो कहलाता है एडोक। क्लियर हो गया? तो टीचर हो या कोई भी वर्कर हो आपका, वो एडोक कंडीशन कहला सकती है। बे ऑन का मतलब चिंतित करना होता है, बी ऑपरेसिव या डिसहार्टनिंग यानी किसी को परेशान कर देना, बे डाउन यानी कि किसी पे ज़्यादा बोझिल बना देना, तो बे ऑन कहलाता है। बे के साथ प्रीपोजिशन ऑन आती है, ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। वाइप के साथ अगर आउट आ जाए तो इसका मतलब होता है मिटा देना, खत्म कर देना, रिमूव फ्रॉम मेमोरी और एग्जिस्टेंस, ठीक है, या इरेज कर देना या डिलीट कर देना। अपार्थीड, अपार्थीड आपने टेंथ में पढ़ा होगा, अगर आप एनसीईआरटी फॉलो करते करते होंगे अपने स्कूल में, तो उसका मतलब था रंग भेद की नीति, अ सोशल पॉलिसी और रेशियल सेग्रीगेशन इन्वॉल्विंग पॉलिटिकल, यानी कि एक पॉलिसी ऐसी जो रेस यानी कि नस्ल के भेद, नस्ल के बेसिस पर या रंग के बेसिस पर क्या करे, सेग्रीगेट करे, अलग करे। क्लियर हो गया? तो इसमें क्या था, जैसे हमारे यहाँ पे जब अंग्रेज आए थे वो गोरे थे, हम लोग सांवले थे, और ऐसे साउथ अफ्रीका में अंग्रेज गोरे थे और बाकी लोग काले थे, तो उन लोगों को क्या कर दिया गया था, अलग कर दिया गया था। अपार्थाइड वाले सिस्टम चल रहा था वहाँ पे, मतलब रंग भेद की नहीं थी कि तुम काले हो तुम अच्छे लोग नहीं हो, ठीक है। ऐसे अपने यहाँ भी था जब अंग्रेज थे तो। जीनोसाइड का मतलब नरसंहार होता है, जनसंहार होता है, रेस मर्डर या रेशियल एक्सट्रीमिनेशन भी बोल सकते हैं आप, ठीक है, बहुत सारे लोगों को मारना। होलोकॉस्ट का मतलब होता है सर्वनाश प्रलय जिसको हम बोलते हैं, an act of mass destruction, बड़े पैमाने पर डिस्ट्रक्शन होना, लॉस ऑफ लाइफ और जीवन का भी लॉस होना। लाइबल का मतलब होता है अपराध, दोष लगाना या बदनाम करना, अ प्रिंटेड स्लैंडर स्टेटमेंट अगेंस्ट, किसी पर लिख करके क्या होना, उसकी बदनामी करना, ठीक है, स्लैंडर उसको बोल सकते हैं। False malicious publication printed for the purpose of defaming एक आ लिविंग पर्सन, मतलब किसी जीवित व्यक्ति के बारे में फॉल्स स्टेटमेंट देना लिख करके, वो कहलाता है लाइबल। प्ले डाउन का मतलब किसी को कम आंकना या कम करके दिखाना, कम महत्व देना, अंडरस्टेट द इम्पोर्टेंस और क्वालिटी ऑफ, या डाउन प्ले जिसको हम बोलते हैं, ध्यान रखना। एट्रीब्यूट का मतलब ठहराना होता है, यानी कि श्रेय देना, इसको बोलते हैं क्रेडिट टू असाइन या इम्प्यूट, इसको बोल सकते हैं सिनोनिम के फॉर्म में, ठीक है। ये कैसी वोकैब लगी आपको, और बारे में से अगर आपको मुझे लगता है दस, दस छोड़िए, अगर आप, आपको आठ भी याद है, कितनी, आठ भी, तो मैं मान के चलूँगा कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी है। ठीक है, तो ये देखिए आप पीडीएफ तो ले ही लेना और पढ़ के भी देखना। ठीक है, मैं फिर से बता रहा हूँ, बारह में से अगर आठ है तो प्रिपरेशन सही है, अगर नहीं है इतनी तो आपको तैयार करने की ज़रूरत है। क्लियर? अच्छा, अब आ जाते हैं हम सीधा सीधा सीजीएल के क्वेश्चंस पर। सीजीएल के क्वेश्चन क्या कहते हैं, देखिए एंटोनिम फाइंड करना है, पहली बात तो ये ध्यान रखनी है, और एंटोनिम अंडरलाइन वर्ड यानी कि क्लैंडेस्टाइन। अगर आपको क्लैंडेस्टाइन का मतलब मालूम है ना तो आसानी से इसे सेलेक्ट कर सकते हो। देखते हैं क्या क्या है। अब देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि क्लैंडेस्टाइन का मतलब क्या होता है। क्लैंडेस्टाइन का मतलब होता है कोई भी चीज़ चोरी छिपे करना। क्या करना? चोरी छुपे या गुप्त रूप से, जिसको हम बोल सकते हैं। ठीक है, या गैर कानूनी भी बोल सकते हैं। क्लियर है? अच्छा, अगर ये मुझे पता चल गया इसका मतलब गैर कानूनी होता है, तो बाकी सबके मीनिंग अगर पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता तब भी आप कर सकते हो। चलो पहले देखते हैं क्या क्या है। स्नीकी का मतलब होता है कोई भी काम गैर कानूनी तरीके से करना या गुप्त रूप से। ठीक है, गुप्त रूप से, या इसको हम बोल सकते हैं स्टील थी। प्राइवेट का मतलब व्यक्तिगत होता है, यानी कि एक ही पर्सन से रिलेटेड हो। ठीक है, ये जिसको हम पर्सनल बोल सकते हैं। अच्छा, इलिसिट का मतलब भी गैरकानूनी होता है, आपको पता ही है। ठीक है, नॉट अकॉर्डिंग टू लॉ। ठीक है, अब बात आती है नॉन। नॉन का मतलब जो सारे लोग जानते हों, और चूंकि हमें बताना है एंटोनिम, तो नॉन ही इसका क्या हो सकता है, अप्रोप्रिएट मीनिंग हो सकता है। आप देखिए, क्लियर है। आप देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, government govern by the wealth, यानी कि जो धन से क्या हो रिलेटेड हो, या धन वाले लोग ही क्या करते हो, गवर्न करते हो, शासन करते हो। देखो थ्यू जब भी, देखो क्रेसी जब देखो सब में लगा हुआ है, पहले तो मतलब समझ लीजिए, क्रेसी का मतलब होता है कि शासन करना, गवर्न करना। थ्यू का मतलब होता है धर्म से रिलेटेड होता है, जैसे भगवान से, भगवान की जो पूजा करते हैं वही लोग शासन करते हैं, तो थियोक्रेसी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, धर्म तंत्र इसको बोल सकते हैं हम, धर्म तंत्र। ठीक है, belief in government divine by divine guidance, यानी कि भगवान के द्वारा चलाया गया तंत्र कहलाता है धर्मतंत्र। ऑटो का मतलब सिंगल से होता है, ठीक है, किससे होता है, सिंगल से होता है। तो ऐसे ही शासन जो सिंगल व्यक्ति चलाए, तानाशाही जिसको हम कह सकते हैं, ठीक है, तो वो आपका ऑटोक्रेसी हो जाएगा। ठीक है, तानाशाही शाही। डेमो का मतलब होता है आम नागरिक, कॉमन लोग। क्या होते हैं? कॉमन लोग, बहुत सारे लोग हों, ठीक है। तो इसको कहते हैं लोकतंत्र, जो हमारे यहाँ पे लोकतंत्र। प्लेटो का मतलब होता है पैसे में, यानी पैसे वाले लोगों का तंत्र या ग्रुप, या वो जो शासन करते हैं, तभी तो बोलते हैं कैसे बेल्दी, बेल, बेल्दी पीपल का ग्रुप या फिर उनका शासन, ठीक है। क्लियर हो गया। तो अब एक दो तीन चार हो गए। अब आप बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन हो सकता है, तो लास्ट वाला ही ऑप्शन क्या होगा, परफेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आज का ये सेशन कैसा लग रहा है आपको ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। क्या आपको इस तरह से चीज़ें मालूम थी, नहीं मालूम थी, ठीक है। अगर मालूम थी तो बहुत ही अच्छी बात है, ना तो इसकी पीडीएफ लीजिए, एक बार पढ़िए ज़रूर इसे, ठीक है। अब चलते हैं एडिटोरियल पे। एडिटोरियल क्या है? हिस्टोरिक हियरिंग मतलब ऐतिहासिक हियरिंग, एक ऐसी हियरिंग जो कि ऐतिहासिक है, ठीक है। आप मैं फिर इसके सबटाइटल का मीनिंग फिर से बता देता हूँ। प्रोविजनल ऑर्डर बाय आईसीजे यानी international court of justice on Israel की प्रोविजनल ऑर्डर आया या दिया आईसीजे ने इजराइल पर। बिल ये ऑर्डर जो है cast the shadow legitimacy of its war, की जो वॉर किया था इजराइल ने, उसकी जो क्या सच्चाई थी, क्या कारण रहे थे, ठीक है, उस पर क्या करेगा, कास्ट अ शैडो यानी क्या शैडो डालेगा, प्रभाव डालेगा। क्लियर है? अच्छा, अब इसमें क्या-क्या है ये मैं आपको सेंटेंस वाइज या क्लॉज वाइज पढ़ पढ़ के एक्सप्लेन करूंगा। क्लियर है? अच्छा, हेग हो गया और आपका सेंटेंस ओवर यहाँ पे हो रहा है। क्लियर है? अब देखिए, what ever the outcome, outcome का मतलब होता है result. Whatever outcome of preliminary, preliminary का मतलब होता है प्री यानी कि प्रारंभिक हियरिंग, जो पहले की जो हियरिंग थी, सुनवाई थी at the international court of justice में एट द हेग, यानी कि आईसीजे कहाँ पर है, हेग में है, और हेग के आगे क्या लगता है, द लगता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर? यानी कि जो भी उसका रिजल्ट रहा हो इंटरनेशनल सॉरी हियरिंग का इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जो कि हेग में है, ठीक है, और what ever का, what ever का मतलब होता है जो कुछ, जो कुछ। साउथ अफ्रीकाज केस यानी साउथ अफ्रीका का जो केस है अगेंस्ट इजराइल ऑन गोइंग, किसके खिलाफ, इजराइल के ऑन गोइंग जो चल रहा है मिलिट्री कैंपेन, कहाँ पर, गाजा में, उसके खिलाफ साउथ अफ्रीका का मामला था। हैज गार्नर, गार्नर का मतलब इसने इकट्ठा किया ग्लोबल अटेंशन, यानी कि दुनिया भर के लोगों का अटेंशन इकट्ठा किया या ध्यान केंद्रित कर दिया इन अ वे ठीक है। No proceeding at the elite inter state forum may have done before. No proceeding मतलब कार्रवाई, एट द इलीट, इलीट का मतलब होता है जो सुप्रीम हो, ठीक है, इंटर स्टेट मतलब दूसरे राज्य का, forum may have done before, ऐसा किसी दूसरे राज्य ने नहीं किया। अब जैसे साउथ अफ्रीका ने मुद्दा उठाया ये, ठीक है, जो मिलिट्री के, अ, इसका इसराइल के बारे में जो केस आया है, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। क्या हुआ था एक दूसरे में, जैसे मान लीजिए अभी रशिया और यूक्रेन का भी युद्ध चल रहा था, ये दोनों ही देशों ने मैटर उठाया, बाद में दूसरे देश भी आए, लेकिन फ़िलहाल एकदम से आना क्लियरली वे में ये एक अलग बात है। एज द फिफ्टीन मेंबर, फिफ्टीन मेंबर, देखिए अगर यहाँ पर हाइफन ना होता तो इन्होंने एस लगाना पड़ता है, यानी कि एज द फिफ्टीन मेंबर्स, क्योंकि इन्होंने हाइफन लगा दिया इसलिए एस नहीं लगेगा, ये ध्यान रखना। नाउन वाले चैप्टर में आप पढ़ोगे इसे। As the fifteen member court assembled, court में, कोर्ट में कितने लोग थे, पंद्रह मेंबर, अलॉन्ग विद जिनके साथ टू एडोक जज, जिनके साथ दो और अस्थायी जिसको बोल सकते हैं या तथर्क बोल सकते हैं जजेस थे, ठीक है। देखो टू लगा दिया, हाइफन नहीं लगाया तो जजेस के आगे इन्होंने क्या लगा दिया, एस लगाया है। Representing South Africa and Israel, जो कि साउथ अफ्रीका और इजराइल को रिप्रेजेंट करते हैं। Quite a bit of history must have weigh on the parties, ठीक है। आगे देखिए, क्वाइट मतलब बिल्कुल, ऑफ हिस्ट्री, इसकी जो हिस्ट्री है मस्ट हैव वे ऑन, प्रभाव डालना चाहिए, दबाव डालना चाहिए द पार्टी, जो पार्टी हैं कौन कौन सी, आ, आपका इजराइल वाला है, ठीक है, और साउथ अफ्रीका है, इन दोनों पार्टियों पर मैटर ये लेके आए हैं तो प्रभाव दबाव डालना चाहिए, ठीक है, गाजा को लेकर के कि गा-, गाजा पे इन्होंने क्या किया, नरसंहार किया है, बहुत सारे लोगों का, लोगों को मारा है, ठीक है। अब सेंटेंस आपका जस्टिस ये लीजिए, थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, जस्ट अ मिनट, एक क्लॉज ले लेता हूँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये आपका क्लॉज, ठीक है, ये सेंटेंस हो गया, थोड़ा सा बड़ा है लेकिन परेशान ना हो, क्लॉज बाई क्लॉज हम एक्सप्लेन करेंगे, समझ में आ जाएगा। One the two countries of the two countries, यानी कि दो देश, on either side of the dispute over whether the Gaza war is aimed at wiping out the people. अब यहाँ तक देखिए कि दो कंट्री जो एक साइड में डिस्प्यूट है दोनों कंट्री को लेकर के, ओवर वेदर गाजा, गाजा को लेकर के जो वॉर हो रहा था, युद्ध हो रहा था, इज एम्ड, जिसमें उद्देश्य था एट वाइपिंग, एम के साथ प्रपोजिशन एट आती है, ध्यान रखना, और ये इसमें बना हुआ पैसिव में, ठीक है, प्रेजेंट में है, टेंस प्रेजेंट में, पैसिव स्ट्रक्चर है, और एम, एम के साथ एट प्रपोजिशन आती है, और जब भी वर्ब आ जाए प्रपोजिशन के बाद वो आई एन जी फॉर्म में ही आती है, ध्यान रखना। तो क्या बोला है कि whether the Gaza war is aimed wiping out the people, यानी कि लोगों को वहाँ से बिल्कुल रिमूव करना था, हटाना था, क्या ऐसा उद्देश्य था?
ठीक है, यहाँ तक क्लास समझ में आ गया, लोगों को बिल्कुल हटाना, गायब कर देना वहाँ से लोगों को। One has left behind its apartheid past, ऐसा लगता है कि इसके पीछे अपार्थीड पास्ट है, यानी कि जो रंग भेद की नीति होती है ना, रेस भेद की नीति होती है, वो वाला ऐसा लग रहा था जैसे पहले पास्ट में अंग्रेज लोग किया करते थे ना, वैसे वाला सीन यहाँ समझ में आ रहा है। साउथ अफ्रीका में जैसे पहले अंग्रेज लोग किया करते थे या इंडिया में लोग, अंग्रेज इंडिया में भी करते थे, वो वाला सीन समझ में आ रहा है अपार्थीड वाला, यानी कि कोई छोटा है तो उस बेसिस पे उसको भेदभाव कर रहे हैं, कोई काला है तो उस बेसिस पे भेदभाव कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें। बट बिलीव्स, माना जाता है कि the other is practising 75 years the apartheid against the Philistine people since 1948। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर 75 सालों से अपार्थीड के खिलाफ फिलिस्टाइन, फिलिस्तीनियन लोग जो हैं, ठीक है, वो क्या कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं। One firm in its belief, जब भी देखो वन से सेंटेंस अगर स्टार्ट हो रहा है तो इसका मतलब है कि उसे जनरलाइज किया जा रहा है, यानी सभी के लिए एप्लीकेबल है, सभी के लिए लागू होता है। One firm in its belief, एक पूर्णतः बिलीव करते हैं कि it is acting in interest of justice and humanity, कि जो अब आया है निकल के ना सामने, ये किस लिए हो रहा है कि ये काम जो किया जा रहा है वो जस्टिस ऑफ ह्यूमैनिटी को लेकर के किया जा रहा है और उसको इंटरेस्ट को देख करके किया जा रहा है, क्योंकि सबको मिलना चाहिए जस्टिस एंड ह्यूमैनिटी, मानवता। The other equal firm in its belief, दूसरा जो बिलीफ है वो ये है, it can never be accused of, कभी भी किसी को दोषी नहीं ठहराया जा सकता। ठीक है, किस चीज़ के एक्यूज्ड ऑफ जेनोसाइड। जेनोसाइड का मतलब बहुत अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है नरसंहार करना, यानी आम लोगों को मारना, ठीक है, वो वाली चीज़। A crime that was sought, sought मतलब सीक की सेकंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है क्योंकि हेल्पिंग वर्ब के बाद है ये। ढूंढना, मानना, लेना, कोई चीज़ उस वाले सेंस में आती है। Crime that sought to be prevented, genocide convention of 1948, कि ये ऐसा हुआ था, प्रिवेंट का मतलब रोकना, जेनोसाइड का मतलब नरसंहार। कन्वेंशन एक सभा हुई थी ऑफ 1948 में जिसमें ये बोला गया था कि जेनोसाइड रोकना है, ठीक है। ये क्राइम जब पहले हुए थे, ऐसी घटनाएँ पहले भी हो चुकी हैं, तो वहाँ ये बोला गया था कन्वेंशन ऑफ जेनोसाइड जब हुआ था कि कन्वेंशन को, उसको जेनोसाइड को रोकना है, नरसंहार को रोकना है। ट्रीटी मतलब संधि, ठीक है, to prevent the sort of holocaust Jewish people had suffered, कि एक ट्रीटी हुई थी, संधि हुई थी, बातचीत जिसको कह सकते हैं, या फिर सिग्नेचर भी हुए होंगे लोगों के, ठीक है, रोकने के लिए शॉर्ट होलोकॉस्ट, जो विध्वंस हुआ है, जान मान की हानि हुई है, जूइश पीपल सबसे ज़्यादा उसमें सफ़र हुए थे, तो उसको रोकने के लिए जो कन्वेंशन हुआ था 1948 में, ठीक है, तो वो यही बताता है कि नरसंहार नहीं होना चाहिए, ऐसी कंडीशन दोबारा ना आए। जिसमें सबसे ज़्यादा जो पीपल सफ़र हुए थे या फिर कष्ट में पड़ गए थे वो कौन थे, जूइश लोग थे, यहूदी लोग थे, ठीक है, क्योंकि ये जो मैटर चला आ रहा है ना बहुत पुराना मैटर है।
आगे देखिए, बोथ कंट्रीज, दोनों ही देश, स्पेंट मैनी ईयर्स, बहुत सारा समय बिता चुके हैं। इन द लास्ट सेंचुरी, अगर हम पिछली सेंचुरी में जाएं, डिप्लोमेटिक आइसोलेशन, एक डिप्लोमेटिक तरीके से अलग थलग हो गए थे। As countries and sporting bodies boycott them, वहाँ पर दूसरे जो देश थे ना, चाहे आपका इजराइल हो या फिलिस्तीन हो, ये सब क्या कर रहे थे, बाइकआउट कर रहे थे। But both had the support their western allies, allies, ठीक है, लेकिन दोनों ने ही क्या किया, सपोर्ट किया वेस्टर्न अलाइज, मतलब जो उनके संबंधी थे, दोस्त थे दूसरे देश, ठीक है, पश्चिमी, उनको सपोर्ट किया और उनकी बात मानी, फिर वो अलग हो गए थे। लेकिन जो मैटर चल रहा है ना जगह को लेकर के गाजा को, वो इनके दिलों में अभी भी बरकरार है, तभी इतना मैटर हो जाता है ये। Today save for few allies, those few allies, ठीक है, अगर हम सेव करें दोस्तों को या दूसरे देशों को, नेशन को, entire the entire world support a ceasefire, कि दुन-, पूरी की पूरी दुनिया सपोर्ट करती है सीज फायर को करने के लिए, यानी कि रोकने के लिए। कहाँ पर, गाजा में। To end the epic, epic मतलब महाकाव्य, सफरिंग ऑफ इट्स पीपल, की जो कहानी सी बन गई है, कब से चली आ रही है लड़ाई, उसको सीज फायर करने के लिए, रोकने के लिए पूरी की पूरी दुनिया क्या करती है, सपोर्ट्स करती है। ठीक है, समझ में आ गया। अच्छा, ये जो सेंटेंस है प्रेजेंट, अ, इंडेफिनिट में है, क्योंकि द एंटायर वर्ल्ड ये पूरा सब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वो भी सिंगुलर है। ठीक है, बहुत ही आसान होता है, बस आपको थोड़ा सा सेंस लगाना है। आगे देखिए दूसरा पैराग्राफ क्या कहता है। एट द प्रिलिमिनरी स्टेज, अगर हम प्रारंभिक स्टेज पे देखें जो अभी चल रहा है, South Africa sought, South Africa में डिमांड किया टू डेमोन्स्ट्रेट, कि डेमोन्स्ट्रेट का मतलब होता है दिशा निर्देश के लिए, that some of Israel's act were capable of falling within the terms of genocide convention and there was genocide intent behind its act, कि अफ्रीका ने, साउथ अफ्रीका ने डिमांड किया डेमोन्स्ट्रेट के लिए, दिशा निर्देश के लिए, कि सम ऑफ इजराइल्स एक्ट, की इजराइल के जो काम थे अभी, ठीक है, मारने वाले, वर कैपेबल ऑफ फॉलिंग, ठीक है, वो आते हैं किस टर्म के अंतर्गत आते हैं, जेनोसाइड कन्वेंशन जो टर्म बताई गई थी कि अगर आप ऐसा ऐसा करेंगे तो जेनोसाइड माना जाएगा, तो उसके अधीन आते हैं। ठीक है, that there was genocide intent, और इसके पीछे इजराइल का इंटेंट भी था, जो एक्ट किया है इन्होंने, जो कार्य किया है मारने का, और उसके पीछे जेनोसाइड वाला ही क्या था, इंटेंट था, उनकी इच्छा थी। क्लियर। अब ये वाला सेंटेंस देखिए, इट रिलाइड, रिलाइड के साथ ऑन प्रेपोजिशन आती है, डेटा ऑन डेथ्स, कि इस पर रिलाई का मतलब भरोसा करना, निर्भर होना, जो डेटा आया, डेटा जो आया ना डेथ का, मृत्यु का, एंड डिस्ट्रक्शन का, विध्वंस जो हुआ है, विनाशकारी चीज़ें जो हुई हैं। कॉलेप्स का मतलब कॉलेप्स ऑफ सिविलियन, कॉलेप्स का मतलब होता है टूटना, फूटना, गिरना, ठीक है, ये सब। सिविलियन की जो लाइफ टूटी है, फूटी है, बेकार हुई है, लोग हानि हुई है जान मान की। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इन गाजा, health infrastructure in Gaza, जो हानि हुई है, कॉलेप्स हुआ है पूरे के पूरे गाजा में, उससे यही पता चलता है, उसे आंकड़ों से यही पता चलता है कि इजराइल का पूरा का पूरा जो इंटेंट था वो जेनोसाइड वाला था, जेनोसाइडल इंटेंट था। It drew, drew second form है, upon statements attribute to key Israeli government figure to underscore what it called genocidal intent, कि ये स्टेटमेंट से हम श्रेय दे सकते हैं कि जो की मतलब मुख्य इजरायली गवर्नमेंट का जो फिगर है, यानी सोच है उनकी अंडरस्कोर करने की या समझने की, ठीक है, what it called genocide intent. तो हमें ये बताइए कि जेनोसाइड इंटेंट आपके हिसाब से क्या है? जिस हिसाब से डेटा आया है, ये फिगर आया है, आंकड़े जो आए हैं, उस हिसाब से जेनोसाइड इंटेंट क्या होता है? क्योंकि 1948 में जो ट्रीटी हुई थी उसमें तो बत-, कुछ कंडीशन दी गई थी कि अगर ऐसा करते हो तो जेनोसाइड माना जाएगा, लेकिन अब जो इजरायली गवर्नमेंट है वो एक्सप्लेन करे कि जेनोसाइड क्या है आपके अनुसार। द प्रोविजनल मेजर्स, जो प्रोविजनल अल्पकालीन जो मेजर्स हैं, उपाय हैं, sought including the suspension of military operation, कि तुरंत ही सस्पेंशन होना चाहिए, रोकना चाहिए मिलिट्री ऑपरेशन को, and steps by parties to prevent the occurrence of genocide, और जो पार्टी है उन्हें रोकना चाहिए, प्रिवेंट का मतलब रोकना चाहिए, अकरेंस मतलब होने से जेनोसाइड, कि दोनों ही पार्टियों को जेनोसाइड होने से तुरंत ही रोकना चाहिए कि दोबारा से जेनोसाइड ना हो। आगे देखिए, Israel described the South Africa case, जो इजराइल ने डिस्क्राइब किया साउथ अफ्रीका केस को ब्लड लाइबल, ब्लड मतलब एक खून भरा आरोप, एक तरीके से आरोप लगाया बिफोर हियरिंग, हियरिंग से पहले, बट शॉर्ट, शॉर्ट का मतलब डिमांड करने के तरीके से, to make a case that Gaza operations, Gaza operations were a legitimate response, वो एक जायज, ठीक है, सच्चा रेस्पॉन्स था टू द टेररिस्ट, आतंकवादियों के लिए, attack on October 7 last year, कि पिछले साल जो अक्टूबर 7 को अटैक हुआ था उसका रिस्पॉन्स था ये, ठीक है। आगे देखिए, it play down the relevance of its leader statement calling them more rhetoric. इसने बताया कि प्ले डाउन का मतलब कम करके दिखाया, रिलेवेंस का मतलब जो इससे संबंधित लीडर थे जिन्होंने स्टेटमेंट दिए थे ना, कॉलिंग देम, उन्होंने बोल दिया कि ये रेटोरिक है, बड़ा चढ़ा करके बोल रहे हैं। लीडर के लिए अगर बात आई तो वो बड़ा चढ़ा के बोल रहे हैं, जबकि इजराइल ने बोला कि ये स्टेटमेंट लीडर जो है बड़ा चढ़ा के बोल रहे हैं, ऐसा हमारा बिल्कुल इंटेंशन नहीं था, इंटेंशन था टेररिस्ट को जवाब देना। आगे देखिए, इट एट्रीब्यूटेड, एट्रीब्यूटेड का मतलब श्रेय देता है, द सिविलियन कैजुअलिटी, जो सिविलियन कैजुअलिटी हुई थी आम लोगों की, टू हमास यूजिंग सिविलियंस, क्योंकि उन्होंने हमास ने सिविलियन को यूज किया था एज ए शील्ड, बचाव के रूप में। हॉस्पिटल एज ए स्टोरेज, और हॉस्पिटल जो थे स्टोरेज के रूप बन गए थे, एक्सप्लोजिव मटेरियल का लॉन्चिंग पैड बन गए थे फॉर अटैक, इसलिए ज़्यादा क्या हो गई वहाँ पे डेथ हुई है, ऐसा इजराइल ने बोला। आगे देखिए, the issue before the court, जो मैटर है ना कोर्ट से पहले, इज क्वाइट स्ट्रेट फॉरवर्ड, वो एकदम स्पष्ट था, क्लियर था। लेकिन द लार्जर कंसर्न, जो मेन कंसर्न है, चिंता की बात यह है कि is whether Israel will abide by, abide by का मतलब रूल को फॉलो करना, एनी प्रोविजनल मेजर, जो एनी प्रोविजनल मेजर दिए गए, उपाय दिए गए, क्या उसे मानेगा वो इजराइल, सवाल ये उठता है। अबाइड बाई के, अबाइड के साथ हमेशा बाई, ठीक है, अबाइड बाई, अबाइड के साथ हमेशा बाई प्रीपोजिशन आती है, ये बात आपको क्या करनी है, याद रखनी है, ठीक है। आगे देखिए, मैं सेंटेंस को हाईलाइट करता हूँ। आगे देखिए, रसिया इग्नोर्ड, उसने इग्नोर कर दिया an ICJ order to suspend, suspend करने के लिए इट्स ऑपरेशन, अपना ऑपरेशन इन यूक्रेन, यूक्रेन में इन मार्च 2022। यानी रसिया ने तो आईसीजे के जो ऑर्डर थे वो तो माने नहीं, उसने सस्पेंड किया ही नहीं ऑपरेशन अपना जो चल रहा था यूक्रेन के ऊपर चला रहा था वो। अब सवाल ये है कि रस-, अ, इजराइल मानेगा या नहीं मानेगा। हाउएवर मतलब हालांकि there is a little doubt, थोड़ा सा शक है कि any provisional measure will cast the shadow on the legitimacy of the Israel's Gaza war, कि थोड़ा सा डाउट है कि जो प्रोविजनल मेजर्स अभी दिए हैं कि उसका प्रभाव पड़ेगा नहीं पड़ेगा इजराइल का जो गाजा के ऊपर वॉर किया है उसकी सच्चाई पर, ठीक है, प्रभाव पड़ेगा नहीं पड़ेगा, क्योंकि रशिया ने नहीं माना तो इजराइल मानेगा नहीं मानेगा, ये थोड़ा सा क्या है अभी शक है। तो ये था आज का एडिटोरियल, आई होप सो आपने एंजॉय किया होगा, ठीक है। तो हिस्टोरिक हियरिंग तो समझ में आ गया होगा टॉपिक क्यों था, और इसकी पीडीएफ ज़रूर ले लें और एंजॉय करें, पढ़ें, ठीक है, ताकि अपनी वोकैब को एनहेंस कर पाएँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.